दोस्तो आज के हम इस विए बात करेंगे अगर आप इंटर एगर हुई में एडिमिशन के लिए आविधन किये थे और आपका डेट अब बर्थ जो है एक दिन कम दिखा रहा है या फोटो चेंज दिखा रहा है तो उसको लेकर क्या समधान है और इसका जो है समधान आ चुका किस तरह से सुधार हो रहा है मैं आपको एक सबसे पहले केस बताता हूँ के कंडिडेट का रहा हो गा 27 सेटमबर 2007 इस कंडिडेट का डेट अब बर्थ है लेकिन इसका एक्शोल अड्मिट कार्ड पे जो डेट बर्थ है वह है फ्रेंड आपका 28-9-2007 यानि एक दिन इसका वो राप्त करेंगे अगर उनको जो है application number पता है तो जी है दोस्तों आप बहुत ही असानी तरीके से आप जो है यहाँ पे not otp receipt पे क्लिक करके यहाँ पे application number डालके आप जो है पता कर सकते हैं लेकिन यहाँ पे भी आप लोगों को दिकत हो रहा है यहाँ जो आप application number लिख रहा है ना इस परकार से जो मैंने लिखा हुए तो लिख रहा है कि a not valid application number तो इसका भी समधान आ चुका है बहुत ही धासूत त्रीक है मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा लास्त तक देखिए और समझे सरी information को सबसे पहला जो problem अगर आपका photo या जो है data birth में कुछ भी गलती हो ज है तो आप क्या करिए दो दिन तिन दिन वेट कर लिजिए maximum 24 घंटा में हो जा रहा है बदलाव लेकिन दो दिन तिन आप वेट करिएगा और वेट करके जब आप यहाँ पर login करिएगा न यहाँ पर देखेंगे तो date of birth आपका सुधरा हुआ मिलेगा और photo भी आपका ही प्रोब्लम के वज़े से जो है friends ऐसा प्रोब्लम आ रहा था लेकिन अब जो है सबका ठीक हो जा रहा है तो किस तरह से ठीक हो रहा है तो आपको कुछ भी नहीं करना है मालेजिए आपने form भर दिया आपका photo कुछ अलग आ गया है या data birth कुछ अलग आ गया है तो आपको बि file नमबर password लिखेंगे और login करेंगे तो आपका जो है यहां पर इस परकार से दिखा देगा आपका देख रहे हैं आपका data birth सुधरा हुआ मिलेगा आपका photo सुधरा हुआ मिलेगा यह मैं खुद जो है एक candidates का यहां पर मैंने देखा क्योंकि एक मेरा दोस्त है उन्होंने प्रोब्लम आ रहा है तो फिर उन्होंने हमको बताया कि 289 2007 जो है इसका actual data birth है लेकिन मैं आज इसको login करके देख रहा हूं मुझे लगा कि कहीं edit का option आया होगा portal पे जब मैं login करके देखा तो यहां पर 28 September 2007 इसका data birth सुधर चुका है तो इस तरह से friends आप यहां पर देख सकते है अटोमेटिक जो है सरवर सुधार दे रहा इसका जो भी problem आ रहे है तो आपको बिल्कुल टेंसर नहीं ले रहा है फोटो या सिनचर कुछ भी गलती हो गया आप उसे सुधार जो है अटोमेटिक हो जा रहा है यह आपको बिल्कुल घवराने वाली बात नहीं है अब हम ब बट not OTP received OTP received नहीं हुआ है आपने फोर्म भर दिया है तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहां पी अपना अप्लिकेशन नमबर लिखेंगे जैसा अप्लिकेशन नमबर लिखेंगे तो यहां लिख रहा है कि वालीट अप्लिकेशन नमबर नहीं है तो इसके आगे आपको जो है तीन जीरो लगाना है इसके बावजूद भी नहीं हो रहा है तो एक जीरो और बढ़ा देना देखे एक जीरो मैंने बढ़ाया और अब यहां पर काफी लोग बोलेंगे कि मेरा अप्लिकेसर नमबर मैं नोट नहीं किया तो उसका मैं आगे अभी इसके बारें बता दूगा कि इसका क्या उपाय है फिलहाल आप यहां पर जो है मोबाइल नमर लिखे जैसे समिट करेंगे इस तरह से बोलेगा कि OTP सेंटर और आपको OK करना है और यहीं पर OTP दिखा देता है आप OTP को नोट कर लेंगे इसी समय या Copy भी आप यहां इससे कर लेंगे इस तरह से हम Copy कर लिए अब हम इसे करते हैं OK करते ही आपको OTP पेच्प लेका जाएगा यहां पर OTP को आप क्या करेंगे भारेंगे और भारने के बार पे और password उसमें लिखा होगा, वो दोनों को यहां लिखके, अब क्या करेंगे, आप login करेंगे, और login करके जो भी आपका आगे का process जिसे comment जमा करना, वो आप क्या करेंगे, आप payment को जमा करना करेंगे, तो मैं यहाँ पर login करके जो है, एक comment करता हूँ, जैसे friends, आप लॉग इन करेंगे आपका इस तरह से डैसबोर्ड खुलेगा अब देखें यहां पे आपने जमा करनी है क्योंकि जब तक आप पमेंट नहीं जमा करेंगे आपका कुछ भी इसमें जो है सक्सेज नहीं होगा और आपका अडिमिशन नहीं हो पाएगा ठीक है ना तो आप चाहिए ओटीपी चाहिए तो कैसे प्राप करेंगे मैंने बताया अब जिनके पास अप्लिकेशन आइडी नहीं है वो क्या करेंगे उनके लिए कोई अभी ऑप्शन नहीं आया है अभी आप वेट करिए तीन से चार दिन वेट करिए या दो दिन वेट करिए application में काम हो रह और आपको तुरंत वहाँ पर फोर्गेट अप्लिकेशन का आएगा कि आप अपना अप्लिकेशन प्राप्त करें और जो भी केंडेट्स नया फॉर्म भरना चाहते हैं अब वो फॉर्म भर सकते हैं क्योंकि वेबसाइट जो है स्मूथली वर्क कर रहा है अब आपका अच्छ आए अगर लग रहा है कि यहां पर मैं कुछ घलत भर दिया हूँ आप दो तीन दिन वेट कर लिजिए करेक्शन का समय आएगा करेक्शन करके ही प्रमेंट कर येगा लेकिन मेरे केस में क्या है कि हम पर करने वाले क्योंकि कोई भी गलती नहीं है तो हम एक बार जो है selected college का नाम देख लेते हैं सारा college सही है उसके बाद से हम यहाँ पे जो है common application form का option है payment history का भी देख लेते हैं इन्होंने अभी तक कोई payment नहीं किया हुआ है आप हम क्या करेंगे payment information पे जाएंगे और यहाँ पे एक ही option आ रहा है axis bank easy pay आप इसको चाहते हैं या card से करना चाहिए और दूसरा option यह भी है कि आपके पास axis bank का भी यहाँ option आ रहा है तो मेरे पास axis bank नहीं है जिसका पास axis bank यहाँ पे click करेंगा वह जो है का है काड का भी ऑप्षन है अगर वह?.. fazendo काड का, रखा एक इस में से कौन सा बैंक है वह ऑगर हैreteए कि इस में से कौन सा SBI भी आ सकता है यहां कुछ Limited Bank का नाव आ रहा है Friends यहां आप दीख सकते हैं SBI का मेर को नहीं दीख रहा है यहां पर बाकी सब कोई सहर बैंक है यहां पर सब्सक्राइब करें अपर बाद से आपको जो है कॉमन अप्लिकेशन फॉर्म पर क्लिक करके आप इसका भी प्रिंट आउट निकाल लेंगे तो यह था अबुश्यम कोई अच्छे यहां फॉल प्रूसेश अगर आपके मन में और वह कोई डाउट से प्लाप्स सब्सक्रार आपके